नमस्कार, JANMAT Ki PUKAR में आपका स्वागत है। उत्तर पश्चिम जिले की साइबर थाना पुलिस के हत्थे चढ़ा शातिर ठग, जो ईएमआई डिफ़ॉल्ट महंगे मोबाइल को ओएलएक्स पर सस्ते में बेचकर लोगों को लगाता था चूना। उत्तर पश्चिम जिले की साइबर थाना पुलिस ने एक ऐसे जालसाज व ठग को गिरफ्तार किया है जो बिना ईएमआई चुकाए महंगे मोबाइल फोन लोगों को ओएलएक्स पर सस्ते दाम पर बेच देता था। खरीदार को उस समय ठगी का एहसास होता था जब ईएमआई रुकने के कारण मोबाइल कंपनी फोन को ब्लॉक कर देती थी। गिरफ्तार ठग की पहचान कानपुर उत्तर प्रदेश के इकतीस वर्षीय अनुराग कटियार के रूप में हुई है। उनके पास से पुलिस ने ग्राहकों को लुभाने के लिए इस्तेमाल किए गए दो महंगे मोबाइल फोन और तीन डेबिट कार्ड बरामद किए हैं। ईएमआई पर फोन खरीदने के लिए वह जाली दस्तावेजों का इस्तेमाल भी करता था। डीसीपी उषा रंगनानी ने बताया कि 19 जुलाई को गृह मंत्रालय के साइबर पोर्टल के माध्यम से साइबर थाना उत्तर पश्चिम जिला में एक शिकायत प्राप्त हुई थी, जिसमें शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया है कि उसने ओएलएक्स पर सैमसंग गैलेक्सी S22 ultra green का विज्ञापन देखा, जिसे कम कीमत पर बेचा जा रहा था। उसने 29 मई को बहत्तर हजार रुपये चुकाकर आदर्श नगर मेट्रो स्टेशन पर विक्रेता से मोबाइल प्राप्त किया। तब उस व्यक्ति ने अपने आप को UP पुलिस का सब इंस्पेक्टर बताया था, लेकिन 14 जुलाई को सैमसंग कंपनी द्वारा उनके मोबाइल फ़ोन को ब्लॉक कर दिया गया, क्योंकि उस मोबाइल फ़ोन पर ऋण ईएमआई का भुगतान नहीं किया गया था। इसके बाद साइबर पुलिस स्टेशन में मामला दर्ज कर जांच शुरू की गई। मामले को सुलझाने के लिए एसीपी की निगरानी और साइबर थाना के एसएचओ के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। लगातार जांच व निगरानी तथा सूत्रों से मिली सूचना के बाद आरोपी को पकड़ लिया गया। हालांकि इसका कोई निश्चित ठिकाना नहीं होने के कारण पुलिस ने काफी मशक्कत के बाद उसे पकड़ा है। पूछताछ में उसने खुलासा किया कि 2020 में दिवालिया होने के बाद उसने ईएमआई के आधार पर पहले मथुरा, UP और बाद में दिल्ली में महंगे मोबाइल फ़ोन खरीदना शुरू कर दिया था। उसने बताया कि वह मुख्य रूप से सैमसंग के महंगे मोबाइल फ़ोन ईएमआई पर खरीदता था, फिर ग्राहकों को लुभाने के लिए अलग-अलग फ़ोन नंबरों से खुद को पंजीकृत करने के बाद ओएलएक्स एप्लीकेशन पर इन महंगे मोबाइल फ़ोन को सस्ते दाम पर बेचने के विज्ञापन पोस्ट करता था। ग्राहक फंस जाते तो वह उन्हें ईएमआई की बात बताए बिना फ़ोन बेच देता था।
कुछ समय बाद नियमित ईएमआई का भुगतान न करने के कारण सैमसंग कंपनी अपनी प्री अप्रूव पॉलिसी के तहत मोबाइल फोन को ब्लॉक कर देती थी। आरोपी ने खुलासा किया है कि उसने 2020 से ठगी का यह काम शुरू किया था और पिछले दो वर्षों में 50 से भी अधिक लोगों को धोखा दिया।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।